कि ये मैम चल रिंड महां चला ह एंड चल तो आजवर राबप मैं तो काफी से चेल रहा हूं तो यह करेंची त्वी में होते हैं मेल मेल दो पर और रोमेंश़ वेो में ते हैं या ओ Però कि अधिक verbessा ऩो तो तो कितने प्रकार की twin flame scenarios हो सकते हैं? Okay, so, सबसे पहले twin flame क्या है? इसको समझते हैं, right? So, एक आत्मा है, and आत्मा की जो दो energies है, एक feminine energy, एक masculine energy, right? वो दोनों बहुत strongly prevail करती है, right? तो यहाँ पर एक soul जब दो parts में divide हो जाती है, या अपनी energy, एक feminine energy को लेके carry forward हो के अलग body में चली जाती है, एक masculine energy को लेके अलग body में फॉर्म हो के चली जाती है, बट यह काफी common सवाल रहते हैं लोगों का कि मतलब फिर क्या हुआ कि वो सिर्फ feminine ही रह गई? या अपनी जाती है, मैं फिर बताया हम अपने में संपूर्ण हैं अपने में अपने में भरपूर हैं लेकन twin flames को हमेशा अपनी जिंदगी में एक पर्पस, एक पुल आएगा कि there's somebody out there for me कुछ है कुछ है कुछ है जो मुझे तलाशना है कुछ मुझे ढूंना है कोई परसन है उनको किसी से पुल फील होता है उनको किसी से तेलेपथिक कनेक्शन फील होता है इस हपंड वित में एस्वाल किसी को जाकर सुना दो बता दो उस बीशिस पर रीडिंग ले लो नहीं किसी की जिंदगी का सवाल है आप वो दावे से बता सकते हो जो आपने खुद देखा हो एक्सपरियंस किया हो और आपको पता है कि इसकी फंक्शनिंग कैसी वर्क करती है और इसके पीछे कोई कारण जो भगवान ने आज के समय में इतने सारे ट्विन फ्लेम्स को एकटे यहां पर इंकारनेशन का मौका दिया है उन सबका एक परपेस है उन सबका एक रीजन है सो मेरा मानना डेफिनेटली यह होता है और यह जो सोल होगा यह जो आत्म होगी जो एपरसन होगा आप आप लोगों की हीलिंग कई आगे पीछे हो लेकिन त्रेट्स आप दोनों के बड़े सिमिलर होंगे पस्नालिटी को और मौरल्स बिलीफ सिस्टम्स लाग डाट आप देखाएगा मतलब आपके जो अन्हील्ड पार्ट्स है यह ट्रिगर्स है किसी ना किसी वे में जाने अन जाने यह ट्रिगर्ण फिर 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 चाहिए जाएप पर पस क्या है तो बिल्कुल ट्विंफ्लेम्स मेल मेल भी हो सकते जिसको हम गेज के फॉर्म में देख जो कि बिल्कुल प्रेज़न है मैं अपनी जो रीडिंग भी करिए मैने इसका जो मतलब एफेक्ट है वो सामने देखा हुए तो बिल्कुल भी अगें आप टॉकिंग आउट अफ जॉस्ट अनिटिंग इस एपन तो यह होता है फिमेल फिमेल भी हो सकता है बिल्कुल तो ट्विंफ्लेम्स को पर्टिकुलर्ली जितना मैंने देखा है वो एक लॉव या रॉमांटिक कनेक्शन में होता है क्योंकि पुल उनका उस तरीके का कुछ है बले वो गेज और लेस्वियन हो या फिर रेक नॉर्मल मेंन फिमेल हो बिल्कुल बट मैंने देखा रॉमांटिक रेलेशंचिप्स में है आप जो बता रहे है वो यह सोल मेंट जो होता है वो कोई भी हो सकता है वो हमारा जो बहुत है वो हमारे वह सकता है वह हमारे कोई भी हो सकता है कुछ भी ऐनीबडी फैमली फ्रेंटर गुरु एनीबडी बट बट इस ऑल्वेज और रॉमांटिक पर्टनर अन्म आर दे मैं तो बी टुगेदर शादी होती है या नहीं होती बेसा बिल्कुल भी कहीं है कि उनकी शादी होएगी और वाट इफ मैं अगर टुन फ्लेम शादी ना करें अपने पार्टनर से जानते हुए भी कि यह टुन फ्लेम है और शी डिसाइड़ तो गो विदा सोलमेट देन विदा सोलमेट ओक सी फॉर्स्ट अफॉल आप जो एक टुन फ्लेम के साथ फील करते हो वो आप कभी जिन्दगी में किसी और के साथ experience कर ही नहीं सकते है वो तो ठीक है मैं बट अगर टुन फ्लेम अपनारा जो पार्टनर है वो बहुत ही खराब है तो इस नाम के पीछे बागत है कि टुन फ्लेम अच्छा हाइस लेवल ऑफ माटियल लॉव तो इसको चोड़ और लोग गलत लेलेंगे कि टुन फ्लेम का टॉक्सिक होना क्योंकि मैं इस बात को अच्छे से समझ रहा हूँ जो आप बता रहे हो कि अपने पार्टनर का टॉक्सिक होना यह गलत हो इस पे भी निर्धारित करता है कि आप अपनी spiritual journey में कितने आगे हो एक्गर अगर आप करोगे बैलेंसिंग नहीं करोगे या फिर अपनी स्पिरिचालिटी को नहीं गुरो करोगे दैन यूर पार्टनर वांट वी चेंज बड़ इसके करना के बाद भी वो टॉक्सिक भीएवियर नहीं खतम होता है देन अकॉर्डिन तो मैं कि अपना स्पिरिच्वल वर करना ही करना यह नहीं कि बैठे होई और बिल्कुल वेट करें कि बिल्कुल भी नहीं आप अपनी एनरजी पर हीलिंग दीज आप उसको अधार कीजिए उसके बावजूद अगर आपने ताइम भी दे दिया सरेंडर भी कर दिया पेशन भी रख ले लेकिन यह सीन के हां सामने वाला एक टॉक्सिक ट्रेट्स में है कि उसकी अवेक्निंग नहीं होई है मेभी वो उस पाथ पे चलने को रेडी नहीं है क्योंकि फ्रीविल आगई है तो दिन छोड़ तो लेट गो एं रादर फोकुस ओं लिविंग पीस्फुल अपी अपी अ वोमें चूज असूल मेट और बेटर तो बीटू से सिंगल पहली बात तो एक चीज़ मा को यहां पर बता हूं अगर सच में ट्विंख्लम है है न तो आपको यहां पर कोई इतने सारे लोग नहीं मिल जाएंगे जिसको आप चूस कर पाऊ खुद से जाकर नो मैं बट देर स्मेव विल में पारी करें लोग वझा और grow your family, you need someone I understand, so that is the case see, अब मैं तभी केतन आपको बता रहे हूँ कि मेरा belief, मेरा मानना slightly different है बहुत लोगों से कि अगर आपको वो feeling नहीं आ रही है अगर आप connected नहीं हो अगर आप aligned नहीं हो तो ये सब create करने के बजाए, मतलब आप कर भी लोगे तो भी आपको शांती नहीं मिलेगी ना वो खुशी मिलेगी राधर आपको और restricted feel होगा कि इस से अच्छा तो मैं free था तो मेरा मानना ये बिल्कुल भी नहीं कि just for the heck of it आप किसी से भी शादी कर लो, no वैसे मैं यहाँ पे अपना एक personal point of view रखना चाहूंगा कि जासा मैं बता रही है कि से मेरे अंदर है actual में है कि better to stay single than going on with someone else because अगर आप देखो अगर आपके life के scenario की वज़े से भी कि आपको कोई चाहिए आपके घर के लिए ठीक है तो उसकी कुलती नहीं है आप उसकी जिन्दगी बरबाद कर रहे हो because you don't love that person और और वो क्या expect करेंगा कि आप उसे वैसा ही love करोगे और वैसे support करोगे but inside you are showing yourself wrong तो यह जूट बोलके शादी कर रहे हो आप दिल से आप नहीं करना चाहते हो तो मेरा personal point of view मैं आपसे agree करता हूँ कि better to stay single instead of कि हम किसी की life खराब करें सिफ अपने घर के फाइदे के लिए बिल्कुल नहीं करना चाहिए नहीं करना चाहिए exactly thank you so much ma'am बहुत ही interesting conversation दाई and I think जो बहुत सारे लोग questions कर अभी ma'am recently इस वीडियो को शेर करें बहुत सारे लोगों से ताकि और भी लोगों ताकि awareness पहुचे and काफी लोग की आप help कर पाऊगे सिर्फ यह simply वीडियो शेर करने से so thank you so much and मिलते हैं फिर अपने अगले किसी podcast पे thank you thank you ma'am